जैसे ही वेडिंग का डेट आप लो, अपने बच्चे के साथ में बैठो और बच्चे को बताओ कि Counselling करो उसकी। Premarital Counseling होनी ही चाहिए अगर आपको divorce का रोड नीचे लाना है तो। अगर आपको चाहिए कि आपका बच्चा divorce के सर्कल के अंदर ना फंसे, तो मेरी ये गुजारिश है कि हर माँ बाप को अपने बच्चे के साथ में बैठ के ये Counselling करनी चाहिए। आप नहीं कर सकते हैं तो प्रोफेशनल हेल्प लेनी चाहिए, प्रोफेशनल काउंसलर के पास जाना चाहिए, उसको बताना चाहिए कि ये शादीशुदा होने वाला है, इसकी शादी की डेट आई है, उसको थोड़ा लेसन दो। Next please. हमारा माहौल, हम ये समाज, ये सिचुएशन में हम जी रहे हैं कि Love at first sight, पहली नज़र में प्यार हुआ, and divorce at first fight, पहला झगड़ा हुआ कि बस मैं ये लड़के के साथ में नहीं रह सकती, मैं ये लड़की के साथ में नहीं रह सकता, इसके साथ में इसको कुछ समझ ही नहीं है, इसके साथ में मैं पूरी Life कैसे बिताऊं, ये तो छोटी छोटी बात पे ये करता है कि ये करती है, whatever blah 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 blah. And पहली नज़र में बहुत प्यार हो गया, और प्यार ऐसा हुआ कि सब लोग समझावे, मम्मी समझावे, डैडी समझावे, दोस्त लोग समझावे कि भाई ये तेरे काबिल नहीं है लड़की, नहीं मेरे को तो यही लड़की को करने का है, ठीक है भाई कर ले। लड़की वाले को सम, लड़की, लड़की की मम्मी बेटी समझाए कि लड़का अच्छा नहीं है, प्लस है, नहीं मैं उसे प्यार करती हूँ, मैं उसके लिए जान दे दूंगी, ब्ला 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 ब्ला। पहली नज़र में प्यार हुआ, शादी हो गई, और पहली फाइट के अंदर नहीं, I can not stay with him, I want divorce. ये हो रहा है every day in and day out हो रहा है। इसको कैसे स्टॉप करने का, इसके लिए मैं आपके लिए लाया हूं। Next, next please, next. अगर Counselling हो गई तो हम उनको बताएंगे कि Healthy relationship marriage के अंदर कैसे लाने का, हम उसको प्रिपेयर करेंगे, कपल को प्रिपेयर करेंगे कि आने वाली जिंदगी के अंदर एक दूसरे कॉन्फ्लिक्ट होगा, एक दूसरे को कैसे समझने का, और हम प्रिपेयर करेंगे कि आपका रिलेशनशिप हेल्दी कैसे हो, Successful, स्ट्रांगली आप बॉन्डिंग के साथ में किस तरह रह सकते हो। Next please. अगर Counselling हो गई तो हमने एक Foundation स्टोन रख दिया उसकी जिंदगी का कि आने वाली जिंदगी के अंदर हनीमून के पीरियड के बाद में जब एक्चुअल रियल Life आएगी, उसके अंदर बहुत सारे तूफान आएंगे। उस तूफान के अंदर अपने पांव गड़ा के रखने का, अपने रिलेशनशिप को बहुत ही स्ट्रांगली कैसे रखने का कि रफ वेदर आएगा, ऊंच आएंगी, नीच आएंगी, अपनी Life के अंदर फ्रिक्शन आएगा, कॉन्फ्लिक्ट आएगा, लेकिन ये कॉन्फ्लिक्ट फ्रिक्शन के अंदर हम लोग हिल ना जाए हम लोग एक दूसरे पार्टनर का हाथ थाम के किस तरह आगे बढ़े और Successful Life किस तरह बिताए। ये तूफान आएगा, उसमें सरप्राइज नहीं हो जाएगा कि माय गॉड मैंने किससे शादी कर ली, ये पात्र से मैंने शादी कर ली। ये मैं दोनों के लिए बोल रहा हूं, लड़के के लिए, बेटे के लिए, बेटी के लिए। बेटा भी मेरा है, बेटी भी मेरी है, मैं सबके लिए बता रहा हूं कि कोई सरप्राइज नहीं होना चाहिए, क्योंकि हर Life के अंदर चाहे वो राजा हो, चाहे वो रंक हो, चाहे वो मालदार हो या गरीब हो, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं। हर एक शादीशुदा जिंदगी के अंदर कॉन्फ्लिक्ट आएंगे, फ्रिक्शन आएंगे, बट उस फ्रिक्शन को कैसे स्मूथली हैंडल करने का, कॉन्फ्लिक्ट को कैसे आराम से हैंडल करने का, मिल के हैंडल करने का, तब जाके आप फैमिली सक्सेस हैप्पी Life का टेस्ट चख सको।